अपनी तैयारी को आसान बनाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें AR career point YouTube channel और इस घंटी को ऑल पे क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Bihar board class 10 के हिंदी के एक और महत्वपूर्ण क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज का क्लास आप सभी छात्रों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज जो आपके Bihar board class 10 के हिंदी का ये बुक है जिसका नाम है गोधुली, जिसका पिक्चर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। इस बुक में जितने भी आपके गद्य खंड है और गद्य खंड में जितने भी कहानी या निबंध है और उसके जो कहानीकार या निबंधकार हैं उनके नाम से और उन्होंने कौन सा चैप्टर पूछा है, इससे तो हर साल परीक्षा में प्रश्न आते ही आते हैं। आज के क्लास में हम लोगों ने प्रयास किया कि इस बुक से जितने भी कहानी और कहानीकार के नाम है उसको हम लोग क्विज के रूप में लेकर समझ लेंगे, ताकि आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटे। अगर आज का क्लास आप अंत तक देखते हैं तो इतना आपको विश्वास रखना है कि आज के क्लास से आपके सेंटअप परीक्षा में या आपकी स्कूल लेवल का कोई एग्जाम हो, उसके साथ साथ आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में प्रश्न आएंगे ही आएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला नंबर प्रश्न आ गया रहा है प्रश्न आपसे कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है। ध्यान से एक एक प्रश्न को जवाब दीजिए और ये भी आप काउंट करते चलिएगा कि आपका 15 में से कुल कितना प्रश्न सही हो रहा है। जब एक क्विज समाप्त होगा तो अंत में नीचे कमेंट बॉक्स में आपको अपने नाम के साथ बताना है कि हाँ मेरा 15 में से इतना क्वेश्चन सही हुआ है। तो पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा जो आपका पहला पाठ है उसके लेखक कौन है। ऑप्शन ए है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन बी है राम मनोहर लोहिया, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी, ऑप्शन डी है संपूर्णानंद। आपका समय शुरू हो चुका है, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A doctor Bhimrao Ambedkar आपके श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक हैं। आगे बढ़ेंगे, दूसरे नंबर प्रश्न की बात करेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है। चलिए दूसरे नंबर प्रश्न का जवाब दीजिए। कह रहा है श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है। ऑप्शन ए है कहानी, ऑप्शन बी है भाषण, ऑप्शन सी है निबंध और ऑप्शन डी है साक्षात्कार। आपका समय शुरू हो चुका है। तो इसका राइट आंसर आ गया ऑप्शन सी निबंध। श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है, इसकी विधा निबंध है। आगे बढ़ेंगे, तीसरे नंबर प्रश्न की बात करेंगे। कह रहा है 20 के दांत शीर्षक कहानी के कहानीकार कौन है। ऑप्शन ए है मोहन राकेश, ऑप्शन बी है कमलेश्वर, ऑप्शन सी है प्रेमचंद्र और ऑप्शन डी है नलिन विलोचन शर्मा। इसका जवाब दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नलिन विलोचन शर्मा 20 के दांत शीर्षक कहानी के कहानीकार है। देखिए पाठ का नाम और उसके लेखक का नाम जरूर याद रखिएगा क्योंकि यहां से हर साल प्रश्न आते हैं। आगे बढ़ेंगे, चौथे नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है भारत से हम क्या सीखें, इसके रचनाकार कौन है। साथ ही जो आपका चैप्टर है भारत से हम क्या सीखें, इसको किसने लिखा है, यही प्रश्न आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है विवेकानंद, ऑप्शन बी है मैक्स मूलर, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ ठाकुर और ऑप्शन डी है दयानंद सरस्वती।
तो इसका राइट आंसर आ गया ऑप्शन बी, भारत से हम क्या सीखे के रचनाकार कौन है? Max Muller. आगे बढ़ेंगे, 5 नंबर प्रश्न है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं कि निबंधकार कौन है? अर्थात कि नाखून क्यों बढ़ते हैं जो आपका निबंध है उसके निबंधकार कौन है आपको बताना है। ऑप्शन ए है गुलाब राय, ऑप्शन बी है शांति प्रिय द्विवेदी, ऑप्शन सी है प्रताप नारायण मिश्र और ऑप्शन डी है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो जितने भी छात्र इस प्रश्न का जवाब ऑप्शन डी दिए हैं उनका बिल्कुल सही है। नाखून क्यों बढ़ते हैं इसके निबंधकार हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। आगे बढ़ेंगे, 6 नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है नागरी लिपि शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? ऑप्शन ए है गुणाकर मुले, ऑप्शन बी है रामचंद्र शुक्ल, ऑप्शन सी है डॉक्टर भोलानाथ तिवारी, ऑप्शन डी है बाबू राम सक्सेना। आपका समय शुरू हो चुका है, इसका जवाब दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नागरी लिपि शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? गुणाकर मुले। आगे बढ़ेंगे, 7 नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है बहादुर शीर्षक कहानी के कहानीकार कौन है? ऑप्शन ए है कमलेश्वर, ऑप्शन बी है राजेंद्र यादव, ऑप्शन सी है अमरकांत, ऑप्शन डी है ज्ञान रंजन। बड़ा ही अच्छा कहानी है, इसका जवाब देने का प्रयास कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आप पढ़े होंगे कि बहादुर शीर्षक कहानी के कहानीकार अमरकांत हैं। आगे बढ़ेंगे, 8 नंबर प्रश्न आ रहा है आपके सामने, कह रहा है परंपरा का मूल्यांकन किसकी कृति है? अर्थात कि परंपरा का मूल्यांकन को किसने लिखा है? ऑप्शन ए है रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन बी है अशोक वाजपेयी, ऑप्शन सी है यतीन्द्र मिश्र, ऑप्शन डी है रामविलास शर्मा। आपका समय शुरू हो चुका है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रामविलास शर्मा के द्वारा परंपरा के मूल्यांकन की रचना हुआ है। आगे बढ़ेंगे, 9 नंबर प्रश्न है पंडित बिरजू महाराज किस कला से संबंधित हैं? ऑप्शन ए है नाट्य कला से, ऑप्शन बी है नृत्य कला से, ऑप्शन सी है संगीत कला से, वहीं पे ऑप्शन डी है चित्रकला से। आपका समय शुरू हो चुका है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पंडित बिरजू महाराज। आप जानते हैं नृत्य कला से नृत्य और पंडित बिरजू महाराज दोनों एक दूसरे के पर्याय थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कौन सा नृत्य पूछेगा तो कथक नृत्य, राइट आंसर ऑप्शन बी है। देखिए आज का ऐसा क्लास है कि अगर आप ये 15 प्रश्न याद कर लेते हैं तो आपको श्योर रहना है कि यहाँ से काफी प्रश्न आपको बोर्ड परीक्षा में जरूर मिलेंगे। 10 नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि आबिनियो के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए है कैलाश वाजपेयी, ऑप्शन बी है किशोरी दास वाजपेयी, ऑप्शन सी है अटल बिहारी वाजपेयी, ऑप्शन डी है अशोक वाजपेयी। आपका समय शुरू हो चुका है। तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी, आबिनियो के रचनाकार कौन है? अशोक वाजपेयी जी। आगे बढ़ेंगे, 11 नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है आबिनियो कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है फ्रांस, ऑप्शन बी है रूस, ऑप्शन सी है भारत, ऑप्शन डी है मिस्र।
तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए फ्रांस। आप जानते हैं आविन्यो फ्रांस में रोन नदी के किनारे स्थित एक शहर है। आगे बढ़ेंगे, 12 नंबर प्रश्न है, विनोद कुमार शुक्ल द्वारा रचित कहानी कौन है? ऑप्शन ए है बहादुर, ऑप्शन बी है मछली, ऑप्शन सी है 20 के दांत, ऑप्शन डी है कुहासा। अर्थात कि इस प्रश्न में पूछा है कि ये चारों ऑप्शन में से कौन सा कहानी विनोद कुमार शुक्ल ने लिखा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मछली कहानी विनोद कुमार शुक्ल के द्वारा रचित है। 13 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न है कि नौबत खाने में इबादत किस विधा में रचित है? अर्थात कि नौबत खाने में इबादत जो आपका पाठ है उसकी विधा क्या है आपको बताना है। ऑप्शन ए है निबंध, ऑप्शन बी है कहानी, ऑप्शन सी है आलोचना, ऑप्शन डी है व्यक्ति चित्र। आपका समय शुरू हो चुका है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी व्यक्ति चित्र। आप जानते हैं नौबत खाने में इबादत जो है वो एक व्यक्ति चित्र, और किनका व्यक्ति चित्र है? तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का। आगे बढ़ेंगे, 14 नंबर प्रश्न कह रहा है बिस्मिल्लाह खां प्रसिद्ध डैश डैश थे। अर्थात कि बिस्मिल्लाह खां किस पेशा से जुड़े हुए थे? ऑप्शन ए है सितार वादक, ऑप्शन बी है सरोद वादक, ऑप्शन सी है गिटार वादक, वहीं पे ऑप्शन डी है सहनाई वादक। आपका समय शुरू है। तो जितने छात्र इस प्रश्न का जवाब ऑप्शन डी दिए हैं उनका बिल्कुल सही है, बिस्मिल्लाह खां एक प्रसिद्ध सहनाई वादक थे। आगे बढ़ेंगे, 15 नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहा है महात्मा गांधी की रचना कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने आ रहा है। ऑप्शन ए है शिक्षा में हेरफेर, ऑप्शन बी है शिक्षा और संस्कृति, ऑप्शन सी है गेहूं और गुलाब, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि इस चारों में से कौन महात्मा गांधी के द्वारा रचित है। तो इसका राइट आंसर आ गया ऑप्शन बी शिक्षा और संस्कृति आपका पाठ महात्मा गांधी की रचना है। तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपका 15 में से कुल कितना प्रश्न सही हुआ है। सही आप पदखंड अर्थात कि कविता वाले सेक्शन का भी क्विज चाहते हैं तो उसके बारे में भी अपना राय दीजिएगा। जैसा आपका कमेंट आएगा वैसे हम लोग क्लास लाने का प्रयास करते हैं। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।